अमारे एक वीवर्स ने कोई जगा से एक जिनेटर पर्चेस किया था, नया जिनेटर में डिश्टाप आ गया, नया जिनेटर में तो ऐसे प्रॉब्लेम नहीं आना चाहिए, आप लोग भी ध्यान से दिखेगा, ताकि आप लोग के साथ भी ऐसा प्रॉब्लेम ना हो, अगर ऐसा प्रॉब्लेम हो जाए, तो इसका सॉल्यूशन आप कैसे निकालिएगा, हमारे एक वीवर्स ने कोई जगा से एक जिनेटर पर्चेस किया था, पर्चेस करने के बाद उनके साथ एक प्रॉब्लेम हो गया, नया जिनेटर में डिश्टाप आ गया, तो उनको समझ में न आप की पर था, उसके साथ वो कॉन्टेक्ट किया, तो उन्होंने भी ठिक ठक उसको कोई सॉल्यूशन नहीं बता पाया, तो मेरा वीडियो बनेने का मकसद एई है, कि वो कस्टमर के साथ क्या प्रॉब्लेम हो उनका जो नया जिनेटर है, नया जिनेटर में तो ऐसे प्रॉ प्रॉब्लेम ना हो, अगर ऐसा प्रॉब्लेम हो जाए, तो इसका सॉल्यूशन आप कैसे निकलिएगा, तो उन्होंने जब उसको घर ले आया, इंजिन ओयल डालके, पानी बानी डालके, जब इन्जिन स्टर्ट किया, तो अल्टेनेटर से सप्लाई नहीं दे रहा है, तो उन्होंने फिर सॉब कीपर को फोन किया, कि ऐसा जो जब जब पर्चेस करके लाया, तो जब खरीद के लाया, वो जब बता दिया, लेकिन अभी प्रॉब्लेम क्या हुआ, कि उन्होंने वो जब दुखन से घर में लेके आया, उसका जो चार्ज है, ट्रांस्पोर्टिंग चार्ज है, वो तो उसका बेकर चला गया, ठीक है, वो तो नहीं मिलने वाला, फिर उसका घर से सब कीपर के पास ले जाएगा, और भी ट्रांस्पोर्टिंग चार्ज लागेगा, फिर सब कीपर उसको राखेगा, मेकानिक बुलाएगा, देखेगा, बहुत टाइम लग जा तो इसका जो जिनेटा सेट है, ये डाइट टाइट जिनेटा सेट, डाइट टाइट जिनेटा सेट में सप्लाई नहीं हा रहा है, तो सबसे पहले आपको चिक करना पड़ेगा, इसका उफोर में देखेगा, चार्ट डाइट रहता है, ये चार्ट डाइट सबसे पहले है कि यह डायोड ठीक है या नहीं अगर मालनी जी यह डायोड ठीक है इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आपको क्या करना पड़ेगा सबसे पहले अब इंजिन को स्टाट करिए यहां पर देखें आउट्पूट का दो और निकलता है सिंगल फेज में ठीक है अब यह दो यहां से दिखेंगा इसका लाइन को सप्लाई आ जाएगा यह डाय टायटकर में अकसर होता रहता है कि यह अपरा रहता है कि इसलिए क्या होता है जरा अंदर जो अन्दर जो अनदर होता है वो ठोरा डेयम हो जाता है इसलिए उसको थोड़ा short circuit करने से क्या होता है उसका अंदर जो सर्कूलेशन है electric circulation के वज़ा से वो फिर क्या काम करना चालो कर देता है वो viewers ने हमारे यहां contact किया WhatsApp में contact में उनका जो problem था बताया तो हम लोग उसको बता दिया कि करके देखिए आपका जो यह problem है यह solve हो जाना चाहिए अगर फिर भी नहीं हो रहा है तो आपका जो side में देखिएगा main diet रहता है side में वो diet एक बट चिक करने का अगर वो diet भी ठीक है करने के बाद भी अगर आपका अल्टेनेटर से लाइन नहीं आ रहा है तब आपका अल्टेनेटर में problem है एकदम confirm तो हमारे वो viewers हम जो जैसा बताया ऐसा किया करने के बाद उसका वो काम हो गया तो फिर उन्होंने हमको तो क्या करेगा इसके लिए भी एक solution है देखिएगा डाइट टाइव अल्टेनेटर में साइट में एक डिस्टन्स रहता है और वो डिस्टन्स में दो और रहता है ठीक है यह दो और को आप जितना एक भी पर तुमित करते हैं दोस्तो आज का वीजियो आप लोगो को अच्छा लागा होगा अगर अच्छा लागे तो एक लाईक जूरूर कर देखे का यह में दोगा, लेकर आते हैं टाइम टू टाइम आप लोगों के लिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे तब तक आप सब लोग क्लिक रहिए सुष्ट रहिए जाएं